असलामलेकूम वेल्कम टो आट्यूप चैनल कैसे हैं आप उम्हेद करते हूं कि आप सब्सक्राइब आज में आपके साथ में की जो रोटियां है उसकी रेस्पी शेयर करने चाहरे हूं और इसको बनाना बहुत यह सान है तो इसको बनाना स्टार्ट करते हैं यह मेरे पास की दो आटा है तो इसको हमने सिर्फ थोरा सा आटा जो है वसमें यूज करने है थोरे साथे की रोटियां बनाएंगे इसको अच्छे साचान लेंगे कि अगर कोई इसमें कोई जर्राव कर रहा है गंद उसका मकही का तो वो निकल जाएगा यह देखें हैं में थ से चान लेदे हैं चानने के बाद धिर हम हम इसको घुन्द लेंगे यह देखें है तो थोरा कटे हैं में भूलगा थो है मैं तो वह बता दिया है यह देखें से इसको गंदुम काटा और तो इसमें थोरा सा गंदुम काटा जो था वह भी एड़ किया था आप क्या करेंगे इसको थोरे से नीद गरम पानी के साथ हम इसमें थोर थोरा पानी एड़ करते जाएंगे और इसको गूंदे जाएंगे इस तरह से मीरी मामा जो हैं वीडियो बना रही हूं सुबह बस चल अदिल्दी से गैस कभी मेरा मसला होता है कि गैस भी ना चली जाएंगे विकिन खैरी साले काम सासा चलते रहते हैं तो इसमें हमने जो है वो नमक भी एड़ किया था थोरा सा इसको हल्किया तो इसे गूंदने ना जादा आपका वो सक्त आटा नहों बस थोरा सा ना नेरम दखना है आटा तो अब हम इसको अच्छे से गूंते हैं और इसके साथ हमने जो है वो साग भी बिनाया था है साग जो था वो उसकी डैस्पी में ने आपका सा शेयर की हुई है वो में चैनल पर मजूद है और साग बनाके फ्रीज किया था उसको निकाल के तो डिफ्रीज क अब बहुत को भी तरका लगाएंगे और फिदे में जो मारा यह जो मगेही काटा है यह तोरा सा नरम भी हो जाएगा इसको घूंद के रख देंगे ताकि यह जो है मगेही काटा वो अच्छे से नरम हो जाए यह देखे इसको आमने हाथ की जो हतेली है उसके साथ इसको तो इसको बम एक बाउन में डाल के तो रखतेंगे इज़े में हम जो है वो साख को रेडी करनेंगे साख को हमने तो उससे निकाल के थोड़ा सा पानिया इटके तो इसके अंदर हमने इसको हलके से हाथ उसे पहले हलाया है बढ़ानी से ठीक है और इसमें थोड़ा साओ की थिशे में सटोड़ करते उसमें आटा हम आड़ करके नहीं रखने आठा ट渡 करें हों नियांसे早 में नहीं होटे को लिए हैं कि आठा रहा कर से और गार रहे हैं हुआ आठा डाल के रख़तें तो पेठ करका होटें मुझसे ब्लों के डीलिग्र पेट दॉम्हुल्ड्य मैं साघ्रा करें तो आपने इसको आइस्ता से तब के उपर डाल देना है तो इस में की रोटी में जो है वह बहुत जादा यूज होता है इस पर जितना लगाते जाएंगे यह वह बहुत जादा यूज होता है उतना ही कम है सारा जो है वो जिजब हो जाता है तो यह बहुत ही मज़ेगी रोटी बनी थी इसको चाय के साथ भी रोटी बहुत मज़ेगी लगती है और साख के साथ भी लेकिर हमने साख के साथ इसको इसको इन्जवाए किया था यह देखें आ है अलम्दोया रोटी बहुत ह एक साइड पे बनाती दूसे साइड पैसको पकाती रहती ते इस तरह से बहुत इच्छे तरीक बहुत पें दादों की रोटी बनाने आती थी यह देखें अलहम्दोलिल्ला तो यह माली की रोटी हो गई यह दिए कि दूसरी भी रडी कर लिये हैं आज रहेजिए जिए ज्ला बहुत हिस्दा मज़े की बनी है इस को हम देशी की साथ आप इंज़ए करेंगे देशी की और साथ के साथ यह देखें साथ की ओप गरम-गरम साख और इसके उपते सकी रखाव है और हम इसको खाएंगे निज्वाय करेंगे आई होप साब कमें वीडियो पसंद आई हो कमें वीडियो को लाइक शियर एंड सब्सक्राइब केज़ेगा और अपना बहुत सारा क्यार रखेगा मुझे नेक्स वीडियो के लिजास्त दे अलाफेश